आंखों की रोशनी 15 दिनों में निन्यानवे प्रतिशत तक बढ़ा करके रख देगा ये हमारी आयुर्वेद की किताब स्वदेशी चिकित्सा का घरेलू उपाय। पाउडर बनाना सिखाऊंगा पाँच से छह जड़ी बूटियों के माध्यम से, जो कि बहुत आसानी से हम सभी के किचन में मिल जाते हैं, जिसको रात को सोते समय आपको दूध में मिला करके इस तरह से हरे वाले पाउडर को पीना है। दिन दुगनी रात चुगनी आपकी आंखों की रोशनी तेज होगी। दूर का नंबर का चश्मा, पास के नंबर का प्लस छः या माइनस छः, आठ आठ नंबर का चश्मा भी उतर जाएगा। इसकी मैं आपको गारंटी देता हूं, भरोसा दिलाता हूं। लेकिन खाली ये घरेलू नुस्खे का प्रयोग नहीं करना है। मैं आपको बताऊंगा हरी वाली घास का भी एक उपाय और पत्ते जो होते हैं ना दोस्तों पीपल के, उसका भी एक उपाय बताऊंगा। उससे आपको सनलाइट को कैसे देखना है वो भी बहुत फायदेमंद होता है, और एक त्राटक ध्यान की विधि भी बताऊंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमने यहाँ पे इस पाउडर को बनाने के लिए लिए हैं हरे वाले सौंफ, फेनल सीड्स। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। दोस्तों आंखों की रोशनी कमज़ोर होने के मुख्य कारण हो सकते हैं, लेकिन आजकल के नौजवान युवा जो रात को देर देर तक जागते हैं, गंदी गंदी फिल्में देख करके हिला हिला करके, और लड़के और लड़कियां दोनों की मैं बात कर रहा हूं, अपने शरीर का सत्यानाश कर रहे हैं, उसकी वजह से भी आंखों की रोशनी कमज़ोर होती है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे हमने लिए हैं कश्मीरी वाली मामरागिरी देसी बादाम। ये भी बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों आंखों की रोशनी रेटिना में क्लियर इमेज बनाने के लिए। आंखों की रोशनी तभी सही होगी जब रेटिना में क्लियर इमेज बनेगी, तो उसके लिए बहुत अच्छे होते हैं ये कश्मीरी मामरागिरी बादाम। दोस्तों पहला जो मैंने आपको सबसे बड़ा मुख्य कारण बताया, जो पुरुष या महिलाएं हिलाते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब कि आप समझ पा रहे होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ, नीचे वाले उसको, तो उसकी कमजोरी के कारण आंखों की रोशनी कमज़ोर ज़रूर होती है, और ये पहला मुख्य कारण है आजकल का सबसे ज़्यादा वाला। तो इससे बचने के लिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप हमारे हिमालयन आयुर्वेदिक आश्रम में, जो मैं आपको संपर्क करने का ही नंबर बता रहा हूं, nine six two two zero one three two double one, nine six two two zero one three two double one, इस पे संपर्क करके ऊर्जा शक्ति चूर्ण मंगवा सकते हैं, जो कि दोस्तों पुरुषों में नीचे वाले उसकी या महिलाओं में जो कमजोरी होती है ना अंदर वाली, पुरुषों में केले की कमजोरी नीचे वाले, गुप्त वाली कमजोरी जो होती है, जो शादी से पहले या शादी के बाद कुछ नहीं कर पाते, ये ऊर्जा शक्ति चूर्ण 21 हिमालयन गुप्त जड़ी बूटियों से निर्मित है, जिसको हमारे गुरुजी ने अपने हाथों से कूट करके तैयार किया। लाखों लोगों पे इसका असर हुआ है। मंगाने के लिए घर बैठे बैठे सुबह 10 बजे से लेकर के शाम के साढ़े पाँच के बीच में आश्रम में कांटेक्ट करें और इसको दोस्तों आप नाम, पता और फोन नंबर दे करके मंगवा सकते हैं घर पे।
मैंने आपको स्क्रीन पे भी दिया हुआ कैसे मंगाना है। और ये दोस्तों अश्वगंधा, शतावरी, मुसली सफ़ेद वाली, इसके अलावा केसर हो गया और साथ में स्वर्ण भस्म, इस तरह की और दुर्लभ 21 जड़ी बूटियाँ जो उत्तराखंड के पहाड़ों में पाई जाती हैं उससे ही निर्मित है, तो ज़रूर मंगाएँ। फिर उसके बाद में यहाँ पे मैंने आँखों की रोशनी का जो पाउडर बनाना है, मैंने यहाँ पे धागे वाली मिश्री ली थी, मीठे के लिए ऑप्शनल है, लेना चाहें ले सकते हैं, नहीं लेना चाहें तो छोड़ दीजिए। और उसके बाद ये काली मिर्च ब्लैक पेपर मैंने लिया है। काली मिर्च बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है ऐसे पुरुषों के लिए, ऐसे महिलाओं के लिए जिनकी आँखों में ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं जा रही है। अन्य कारणों के कारण, खाली पहले वाला रीज़न नहीं होता जो पुरुष बहुत ज़्यादा हिलाते हैं या महिलाएँ। दोस्तों इसके अलावा दूसरा कारण ये होता है कि अगर बचपन से जेनेटिकली आपकी आँखों की रोशनी कमज़ोर है या फिर लाइफस्टाइल ख़राब होने की वजह से आपकी आँखों की रोशनी कमज़ोर हुई है, जैसे कि टीवी मोबाइल बहुत ज़्यादा चलाना, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस अपने दिमाग पे डालना, इसके कारण भी आँखों की रोशनी कमज़ोर होती है। उम्र बढ़ने के साथ साथ भी आँखों की रोशनी कमज़ोर होती है, धुंधला दिखाई देता है, या फिर बचपन से ही कई लोगों को चश्मा लगा होता है। ये सभी प्रकार की समस्याओं में काली मिर्च रेटिना में ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करने में मदद करती है। ये नुस्खा बनाने के साथ साथ मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि शाम के टाइम और सुबह जब सूर्य उदय होता है ना, नंगे पैर हरी घास में ज़रूर चलें, क्योंकि हमारे पैरों के तलवों के जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स होते हैं वो रेटिना से डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं, वो चार्ज होते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं 25 ग्राम की मात्रा में मैंने यहाँ पे लिया था अपना सौंफ, वो डाल दिया इसके बीच में, और लगभग लगभग यहाँ पे 25 से 30 काली मिर्च डाली है मैंने। इसको मैं पीस करके पाउडर बना लूँगा इस तरह से। बीच में अगर आप चाहें तो धागे वाली मिश्री ऐड उसी समय कर सकते हैं और पाउडर बना सकते हैं इसका। और बादाम को कैसे पीसना है वो भी मैं आगे आपको बताऊँगा, लेकिन आयुर्वेद का दूसरा नियम ये कहता है अपने पैरों के तलवे में रात को सोते समय सरसों के तेल से या देसी गाय का जो घी होता है, जो मिट्टी की हांडी में दही बना करके फिर मक्खन बना करके फिर घी बना करके इस तरह से बनाया जाता है, उसका प्रयोग करना अति उत्तम होता है। अति उत्तम होता है दोस्तों हमारी आँखों की रोशनी के लिए, और साथ में पैरों के तलवों में मसाज करने के लिए, मालिश करने के लिए, आँखों की रोशनी के लिए। इसके अलावा बादाम को भी डाल करके इस तरह से दरदरा पीसूँगा मैं, बहुत ज़्यादा नहीं पीसूँगा वरना तेल निकल जाएगा, ये पेस्ट बन जाएगा। इस तरह से इसका भी पाउडर बना के उसमें मिक्स कर लेना है आपको, जो हमने अभी सौंफ का और ये चूर्ण बनाया। अलग अलग भी मिक्स करके रखेंगे तो बहुत फ़ायदेमंद है। बादाम का एक चम्मच डालना है, और अगर आपको दोस्तों गर्मी के मौसम में बादाम का प्रयोग करना है ना, तो ऐसे नहीं करना है खाली बादाम को, आपको रात को सोते समय भिगोना है पानी में। भिगोने के बाद बादाम को अगले दिन पेस्ट बना, उसका छिलका उतार करके और उसकी पेस्ट बना करके आठ से दस बादाम की, फिर आपको पीसना है। ये धागे वाली मिश्री जो थी ना, उसका पाउडर मैंने लिया है। फिर सौंफ एक चम्मच लेना है, और आगे मैं बताऊंगा जैसे सौंफ और काली मिर्च का जो पाउडर हमने बनाया है, फिर सेवन करना है गर्मियों के मौसम में। सेवन लेकिन गर्मियों के मौसम में भी, सर्दियों के मौसम में भी, दोनों में करना है, आपको छोड़ना नहीं है इसका सेवन।
वरना फ़ायदा नहीं होगा। सौंफ भी ठंडे होते हैं और भीगे हुए बादाम भी ठंडे होते हैं, तो एक नुकसान नहीं करेगा, चिंता ना करें। और यहाँ पे जिनको डायबिटीज़ है वो धागे वाली मिश्री का प्रयोग ना करें, लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जिनकी आंखों की रोशनी कमज़ोर हुई है, तो उनके लिए ये दोस्तों बहुत बेहद ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों आपको इस तरह से इसका प्रयोग करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सौंफ के पाउडर के बीच में ये जो हमने लिया था बादाम सौंफ का काली मिर्च का पाउडर, इसके बीच में मैंने इस तरह से मिला दिया हुआ है ये धागे वाली मिश्री अपने स्वाद अनुसार। कितनी कितनी क्वांटिटी में मिलाई है वो भी बता दिया है। आंखों की रोशनी के लिए तांबे के बर्तन के गुनगुने पानी में सुबह उठ करके आंवला चूर्ण आधे चम्मच की मात्रा में ज़रूर मिला करके पिएं। फ्रूट्स में मॉर्निंग में गाजर और पपीते का सेवन अधिक से अधिक करें। आंवले का सेवन सर्दियों के मौसम में किया करें, अगर नहीं मिलता तो पाउडर का सेवन गर्मियों में करें। और इसके अलावा हरे पत्तीदार सब्जियां जितनी ज़्यादा हो सकें, जिसमें पालक खासकर और भी अन्य जितनी भी सीजनली जो सब्जियां मिलती हैं मार्केट में, मंडी में, उनका प्रयोग अधिक करना महत्वपूर्ण होता है। आपको कोल्ड स्टोर से कोई भी सब्जी नहीं लेके आनी है। अब पालक अगर मिल रही है, सीजन उसका मौसम है तो ही खाएं, वरना नहीं खाएं उसका सेवन। अब यहाँ पे मैं दूध ले रहा हूँ, रात को सोते समय दूध का प्रयोग करना है। और अगर आपको दूध नहीं पचता तो जिसको छाछ, बटर मिल्क, मट्ठा कहते हैं, लस्सी बोलते हैं, उसके बीच में सुबह के टाइम में 10-11 बजे के बीच इस तरह से एक चम्मच बड़ा पाउडर मिला करके आपको सेवन करना है। आंखों की रोशनी दिन दुगनी रात चुगनी करेगा। कितने भयंकर नंबर का, आठ नंबर का, प्लस का, माइनस का चश्मा लगा है, दूर का सही से नहीं दिखता है, पास का सही से नहीं दिखता है, नियर साइटेडनेस, फार साइटेडनेस अगर आपको रहती है, जड़ से खत्म कर देगा दोस्तों ये जो मैंने आपको नुस्खा बताया है। और ये शरीर के लिए भी ठंडक प्रदान करने के लिए भी बेहद ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। मुझे उम्मीद है इस वीडियो को जरूर।